नाजिन अदाब मैं हूँ युष्रा और आप देख रहे हैं MMC News इंडिया नाजिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें नाजिन आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर मुम्ताज आलम रिज्वे साब नाजिन आज हम बात करेंगे अयोधिया मामले के बारे में मुम्ताज सब्सक्राइब माइनॉरिटी मीडिया सेंटर में आपका बहुत बहुत हैर मगदाम है उन्ताज सब्सक्राइब बाबरी मजजित का मसला सुझाने के लिए सुप्रीम कोट ने 15 अगस तक का वग दिया है उस पर आप क्या कहना जाएंगे देखें सुप्रीम कोट में कल आज इस मामले की समात होनी थी और आपको मालूम होगा कि सुप्रीम कोट ने इसमें मसालियत की बात कही थी इसमें एक जस्टिस बोबडे है जो पांच रुकनी ये बेंच तशकील दी गई है आईनी बिंच सुप्रीम कोट की जो की चीप जिस्टिस आफ इंडिया की सदारत में है उसमें एक जिस्टिस है जिस्टिस बोब्डे उन्होंने ये कहा था कि अगर मुसालियत की एक परसंड भी गुनजाईश है तो मुसालियत की बात होनी चाहिए आपसी बात चीश से मामले को हल होना चाहिए इस पर ये था कि आदालत अगर खुद इसमें मदाखलत करे और कोई पैनल तशकील दे तो बात हो सकती है तो इसके बाद सुप्रीम कोट ने आज से आठ हफ़ते पहले यानि दो महीने कबल मार्च में आठ मार्च 2019 को एक साहरुकनी कमेटी तशकील दी थ जिसमें शिरी शिरी रविशंकर चामिल थे और एक लाइर थे तो तीन साहरुकनी कमेटी ये तशकील दी गई थी और इस कमेटी ने फाइज़ाबाद में सुप्रीम कोट की हडायत के मताबिक फाइज़ाबाद में इस मामले की समात की थी बड़ा खत्रा मालूम हो रहा था क्योंकि इलेक्शन का वक्त था तो बागादा सेक्योटी के साथ वहाँ पे इस मामले की समात हुई वहाँ पे तमाम फारिकाइन को अलग अलग तारीख में बुलाए गया और पिर एकसाद भी बुलाए गया इसकी खास बात ये रही कि सुप्रीम कोट ने सक्त एदायत दी कि तमाम फारिकाइन से कोई बाहर निकलके बयान बाजी नहीं करेगा, किसी किस्म का बयान नहीं देगा तो यही वज़ा है कि कोई बात बाबरी मस्जित से मतालिक बाहर नहीं आई लेकिन यह है कि एक रिपोर्ट जरूर तयार हुई और चुकि सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही थी कि आपको आठ हफ्तों में यानि दो महीने के अंदर अंदर यह सब कारवाई करके रिपोर्ट सौपनी है तो इतला यही है कि वो रिपोर्ट सौप्रीम कोर्ट में जब सौपी गई तो आज इस मामले की सुनवाई थी लेकिन अब जैसा की खबर आई है कि वो आगस तक के लिए मुलतवी कर दी गई है और फिर यह बात कही गई है कि मसालिहत की बात होनी चाहिए बारहाल चुकि एक तो यह की एलेक्शन का ख़त्शा था और यह लग रहा था कि कहीं ऐसा नहो कि सियासी जमातें बाबरी मस्जिद राम जनम भूमी के मसले को सियासत में ले आए और उसके वज़े से एक मुलक का माहौल खराब हो लेकिन अब जब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है तो जाहिए से बात है कि एलेक्शन तकरीबन खत्म हो रहा है 23 मई को रिजल्ट आ जाएगा और नई हकूमत तश्कील पा जाएगी तो नई हकूमत बनने के बात क्या सिच्वेशन होती है वो देखने वाली बात होगी तो बहराल ये सुप्रीम कोर्ट अपने तौर पर और ये इसलिए भी है क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट यानि कोर्ट की आज आखरी तारीख ती आज के बास से वहाँ पे तातील हो जाती है यानि गर्मी की छुटी हो जाती है तो वहाँ पे जो 14 बेंच लगती है युसरा साहिबा उसमें से सिर्फ एक बेंच ही काम करती है वो भी समर वैकेशन बेंच कहलाती है यानि कोर्ट का काम कभी बंद नहीं होता है लेकिन फिर भी 13 जो बेंचेज हैं वो छुटी पे रहती है तो बहराल अब इसी वज़े शायद ये मुलतवी किया गया देखे शुरू से हमने ये चीज़ देखी है कि अलाके घुसा सबसे ज़्यादा मुस्लिम को आना चाहिए क्योंकि उनकी मस्जित को वहाँ पे मुनदिम किया गया शहीद किया गया लेकिन इसके बावजूद हम ये देखते हैं कि मुस्लिम फरीकायन के तरफ से हमेशा ये ही रहाए कि मसालिहत होनी चाहिए बातचीत होनी चाहिए और मुस्लिम फरीकायन के तरफ से बार बार ये बात कही जाती रही है कि सुप्रीम कोट जो फैसला करेगा हम वो मानने के लिए तैयार है सुप्रीम कोट अगर ये कह देगा कि वहाँ मस्जिद नहीं है तो हम मान जाएंगे जाहिरत बात यही मामल होगा और सुप्रीम लेकिन दूसरी तरफ से अक्सर और बेश्टर यही बास सुनने में आई है कि वहाँ से मुसल्मान अपना कबज़ा छोड़ दें वहाँ यह था ही नहीं तमाम तरह की बाते जो है वहाँाती रही है मौहुल ख्राब करने तक की बात आती रही है और मैं तो देखिए मुसालिहत जो बात हो रही है मुसालिहत फिर किस बात की अगर ये कहदी मुसालियत कमेटी या मुसालियत कराने वाले लोग जैसा कि शरी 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 ने कहा कि मुसल्मानों को दूसरी जगे मस्जिद बना लेनी चाहिए ये कौन सी मुसालियत हुई मुसालियत तो एक हक के बुनियाद पर होना चाहिए फोड़े बहुत कमों बेशी हो سकती है लेकिन आप किसी को किसी की जायदात ते बेद्ख़ल कर दें और फिर कायज़े निजा जायदात हमने करawat करा दी यह मसालियत तो नही हो तो ही विसलब दो भाई हूं दो भाई की जायदात हो एक भाई से आप काईशा साब आप छोड़ के चले जाए ये हम मसालियत कर रहे हैं तो ये कुंसी बात है मसालियत तो ये उसी में से दर्मियान का रास्ता निकाले कम ज्यादा करके तो मसालियत तो इस बुन्याद पे है कि वहाँ मंधिर भी बन जाए वहाँ मस्जिद भी रहे जैसा कि हमेशा से होता है हिंदुस्तान में कई मकामात पर आप वरानसी बे देख लें ग्यानवापी मस्जद, आप मत्रॉम देख लें वहाँ पे भी मंदिर भी है, मस्जिद भी है और छोटी छोटी जगों पिर हम देखते हैं इंदुस्तान में कि मंदिर भी है, मस्जिद भी है तो चुकि इंदुस्तान की कल्चर है, कोई किसी को इतराज भी कभी नहीं रहा है तो अगर ऐसा कोई रास्ता निकले तो मैं समझता हूँ ज्यादा बेहतर है अगर आप नाइनसाफी की बात करेंगे और फिर चाहेंगे कि बात चीज से मसला हल हो जाए तो फिर हल नहीं होगा अब आप अगर ये कह रहे हैं थाप की नहीं हम तो वहीं पर बस बनाएंगे मंदिर और कहीं नहीं और मस्जिद बनने नहीं देंगे और इसके बाद आप कहरें मसालियत तो ये मसालियत की बात नहीं है हमने बार बार ये बात कही है कि देखें बाद चीज से मसला हल हो सकता है लेकिन वही ये है कि आप इनसाफ की बात तो कने आप इनसाफ की बात नहीं करेंगे तो बात चीज़ से मसला कैसे हलोगा अगर वहाँ पर आप ये कहने हैं वहाँ पर मस्जिद जो है मंदिर तोड़ कर बनाया गया और तारीखों से ये चीज़ साबित नहीं हो रही किसी भी सूरत साबित नहीं हो रही हाई कोट का जो फैसला आया था 2010 में वह इसी बात पर चैलिंज किया गया था और वहाँ भी एक तरीके से आप समझ लें कि उसको ये कहलें कि धर्म की बनियाद पर उसको देखा गया मसला आस्था की बनियाद पर मसला ये कि उसको तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया गया और ये रामल्ला किताब वहीं पर रामल्ला पेड़ा हुए जब कि कोई सुबूत ऐसे नहीं मिले है और इसी बुनियाद पर वो चैलिंज किया गया है तो पहली चीज तो ये कि समसमात हो जाने दीजे ये तो आ जाने दीजे कि वहाँ मंदिर था नहीं था वहाँ मंदिर को तोड़ा गया है नहीं तोड़ा गया क्योंकि कहीं कोई हिस्टरी में इसकी नजीर नहीं मिलती है कोई सुबूत नहीं मिलता है तो जब ये सारी चीज़े हो जाएंगी तो मैं समझता हूँ कि जरूर बात चीज़ से रास्ता निकलेगा और जंग या जगड़ा कोई किसी मसले का हल नहीं है जगड़ा मेरे ख्याल से कोई नहीं चाहता है ये सियासी जमाते हैं जो जगड़ा लगाती है तो मैरे ख्याल से कमसकिन फाइजा बात के लोगों को तो कोई इतराज नहीं होगा जो कि गंगा जमनी तहजीब को जानते हैं वो यहां के माहौन को जानते हैं, मिजाज को जानते हैं वहाँ पे अकसर जो मंदिरों के लिए फूल बेचने वाले हैं, वो मुसलिम है आप कशमीर में चले जाएे वहाँ जो वैश्णों देवी की पूजा कराने के लिए अपने कंदे पर सवार करके शरणार्तियों के ले जाते हैं वो मुस्लिम है तो इस तरीके कि मिसाले हिंदुस्तान में हैं तो फिर ये कोई बड़ा मसला नहीं है मसला हल हो सकता है जा बहुत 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 शुक्रिया शुक्रिया नाजिन अज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे डॉक्टर ममताज आलम रिजवी साथ नाजिन हम फिर आजिरोंगे कुछ बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए हमें दीजी इजादत और देखते रहिए MMC News इंडिया शुक्रिया